shopping ki bat ho तो लाजपत नगर का ज़िक्र तो ज़रूर आता है। और ऐसे ही मेरे माइंड में भी आया जब मैं shopping के लिए चांदनी चौक, सरोजनी नगर यहाँ सब जा रही थी तो मैंने सोचा यार एक बार लाजपत नगर भी क्यों ना जाएँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं Bhavana Kohli स्वागत करती हूँ आपका अपने न्यू व्लॉग में। आपको पता ही है कि अभी मेरी इंगेजमेंट की तैयारियाँ चल रही थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक बार लाजपत नगर भी जाया जाए। तो मैं गई थी लाजपत नगर किट्टू के साथ सामान लेने के लिए और कुछ मुझे ज्वेलरीज़ भी परचेज़ करनी थी अपने लिए और मेरे लहंगे की लेस जो थी ना वो मुझे मिल नहीं रही थी मार्केट में इधर मेरे नियरेस्ट में। तो मुझे लगा कि चलो वहाँ भी देख लेते हैं, वहाँ पे मैंने सुना है कि अच्छा मिलता है। और आ, मेरी सिस्टर के लिए भी उसके लहंगे के साथ के इयरिंग्स वगैरह लेने थे तो उसके लिए हम गए थे lajpatnagarmarket lajpatnagar जाते ही मैंने एक हैंकी परचेज़ किया क्योंकि हैंकी की नीड सबको होती है और मेरे घर में तो चाहिए ही चाहिए, ऐसा नहीं कि फ़ंक्शन है तो चाहिए, वैसे भी चाहिए। तो फिर उसके बाद मैंने अपने लिए यहाँ पे हमने ना एक शॉप देखी, मतलब उस लाइन में ना lajpatnagarmarket आप लोग गए ही होंगे, आपने देखा होगा वहाँ पे एक रो है, वो पूरी रो ना ज्वेलरी की ही ज्वेलरी की है। और वहाँ पे ना साथ में जैसे आपको लेस वगैरह ये सब चाहिए तो वो भी मिलता है, फैब्रिक से जुड़ा हुआ मटेरियल भी मिलता है। यहाँ पे जाकर हमसे मतलब एक भैया से मेरी बात हुई तो मार्केट में ना वो बहुत मतलब मुझे ना उनसे बात करके उनके साथ जब हम डील कर रहे थे मतलब सामान ले रहे थे तो मतलब बहुत अच्छे से वो हमें एक एक चीज़ के लिए गाइड कर रहे थे, पूछ रहे थे कि आपका कब का फंक्शन है, आप क्या वेयर कर रहे हो, अच्छा तो आप ये देख लो, ये ट्राई कर लो, वो ट्राई कर लो, मतलब वो ना अपना बेस्ट दे रहे थे। जैसे कई लोग होते हैं ना कि एक दो चीज़ दिखाई फिर बोलते हैं कि अरे यार मतलब लेना है तो लो वरना जाओ आगे, टाइम वेस्ट कर रहे हो अपना भी, मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं। तो उनको देखकर जेन्युइनली ये फील आया कि नहीं वो ना सेल करना ही चाहते हैं और हर कोई चाहता है, पर कुछ लोग इरिटेट हो जाते हैं बहुत जल्दी, पर उनके बिहेवियर से, नेचर से, टॉकिंग ऑफ वे से हमें लगा ही नहीं। तो हमने ना काफ़ी देर तक उन्हीं की उन्हीं की शॉप से उनके साथ बात करते रहे। मैं एक एक ज्वेलरी देख रही थी और ये उनसे कोऑर्डिनेट कर रहे थे, थोड़ा बार्गेनिंग भी हमने उनसे करी क्योंकि हमने दो तीन चीज़ें वहाँ से ली थी। मैंने, मेरे को भी एक आध इयरिंग्स बहुत पसंद आए थे और सिस्टर के लिए लिए थे इयरिंग्स और मैंने अपने लिए पूरा सेट लिया था। तो भैया ने ना हमें यहाँ पे कलेक्शन दिखाया उन्होंने और उन्होंने ये पूछा कि आपका कब का है, अगर आपके पास थोड़ा टाइम है तो फिर आप थोड़ा वेट कर लीजिए, आप कुछ दिन बाद आना, मैं आपको और अच्छी दिखा दूँगा। तो फिर मैंने कहा भैया इतना टाइम तो है नहीं, तो फिर अभी हमने फटाफट से वहाँ से लिया। वहाँ से लेने के बाद फिर मैं आ गई अपने यहाँ पे लेस वेस लेने के लिए और अपना डोरी वोरी भी मुझे ना याद आया था कि मेरी डोरी पे लटकन नहीं थे तो मुझे वो भी लेना था। अब मैं मार्केट गई थी तो ऐसी मेरी नज़र पड़ गई फ़ोन के कवर वाली शॉप पे, तो उससे भी बात की तो कुछ अच्छे कवर तो आते ही नहीं, बस आईफोन के कवर के अलावा ना और कोई भी कवर मुझे समझ नहीं आते। और मुझे आईफोन खुद को मतलब अच्छा लगता है बट इतना भी नहीं।
तो उसके बाद फिर अब हमें लग रही थी भूख भूख लग रही है तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ खाना ही पड़ेगा। और यहाँ पे इतना फ़ेमस है ये मतलब मुझे जेन्युइनली ऐसा फील हुआ क्योंकि ना यहाँ पे इतनी भीड़ थी, इतनी भीड़ थी। और इनकी बेस्ट बात यह है कि ना आप इनसे एक्स्ट्रा सब्ज़ी ले लो, उसका कोई चार्ज नहीं है। बट हाँ अगर आप एक एक्स्ट्रा कुलचा लोगे उसका चार्ज है और वो बिल्कुल अलग बाउल में देते हैं, प्याज वगैरह जो भी है। यहाँ पे मैंने कुछ ब्लाउजेस देखे थे रेडीमेड बहुत अच्छे थे और जयपुरी ब्लाउज़ वगैरह भी थे, जयपुरी ड्रेसेस भी थी। मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा मतलब मन तो था ले लूँ पर मैंने कहा नहीं यार अभी तो जो जिस काम के लिए आए वो देखते हैं। उसके बाद यहाँ पे से मैंने कुछ कॉस्मेटिक की चीज़ें थी जो ना सेल में चल रही थी, फिफ्टी रुपीज़ ईच था ये, तो मुझे अच्छा लगा तो मैंने इसमें से दो तीन चीज़ें परचेज़ करी। उसके बाद मार्केट घूमा, मार्केट घूमने के बाद अब हम निकल रहे थे। तो आप बताइएगा गाइज़ आपको मेरा ये व्लॉग कैसा लगा। और हमने ना यहाँ पे छोटे बच्चों के ये कपड़े भी देखे थे और मुझे बहुत अट्रैक्टिव लग रहे थे, बहुत अच्छे। बाकी आप अपना फीडबैक दीजिएगा कि आपका कैसा रहता है जब भी आप मार्केट जाते हो, shopping करते हो। और फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much for watching.